प्यारे बच्चों, नीट 2021 समात हुआ, आपने हमने खुम महनत की, आप राग भर जग के पढ़ाई किये, अपना पूरा 100% दिया, टिम नुलाइट भी आपके साथ लगी रही, टेस्स पेपर के माध्यम से, यूट्यूब के क्लासेज के माध्यम से, इसमें रैपिट फायर भी था, क्वेश्टन भी हमनों डिसकस किया, एंसियाटी लाइन बाइन किया, ये तो पता ही था कि पेपर एंसियाटी से आना था, वैसे ही हुआ, लेकिन बच्चों ने जिस तरह से परफार्म किया है, मुझे बिलकुल उम्मीद नहीं थी, पिश्री बार जब 355 पेग बच्चे क्या है, तो लगता है था, ये किसी के 360 आ जाए, 355, हम लोंने एक सिरी सुरू की थी बच्चों, मिसन 350 प्लस, इन बाइयो, कहते भगवान देता तो छपरफार के देता है, कम से कम 500 बच्चे बता चुके हैं, जिनके नमबर बाइयों में 350 के उपर हैं, और इतना ही नहीं, दो दर्जन से ज़्यादा बच्चों के नमबर बाइयों में 360 आउटा 360 हैं, अभी भी लगता है, क्या कमी रही हम लोगों से, आपने पेपर के बाद अपने आपको अनेलाइज किया, उसी तरह से एक टीम, एक इंस्ट्यूट, एक बेक्ती, एक टीचर, अपनी परफार्मेंस को, अपने डारेक्शन को अनेलाइज करता है, बच्चों, हम लोगों का दो क्वेश्चन बैंक था, NCRT1, NCRT2 का, जब मुझे लगा कि पेपर NCRT से ही बनना है, तो मैंने NCRT के हर लाइन से पेज नमबर डालके क्वेश्चन बना दिये, NCRT को पढ़ा गया, एक एक लाइन से क्वेश्चन बनाया गया, एकजामर को भी यही करना था, और अच्छी बात यह हुई, कि more than 95% क्वेश्चन, क्वेश्चन बुक से मैच कर गया है, अंतर इतना था, कहीं वो चीज आप्शन में थी, तो कहीं यह चीज क्वेश्चन में है, तो हमारे दो यंग और जुजारू साथी है, मनी सर, सैलें सर, हम आप लोगों से यह रिक्वेस्ट करेंगे, कि क्वेश्चन बैंक कितना सिमिलर था, इसको जरूर बताईए बच्चों को, ताकि नीट 2022 में जो बच्चे एपियर होने जा रहे हैं, वो किस डारेक्शन मे किस लाइन में, किस लेंथ में अपनी थैयरी करें, तो बच्चों जरह सा देखिए इसको कि हमारा क्वेस्टन बैंक कितना सिमिलर था, इसमें कोई भी क्वेस्टन कहीं से लिय नहीं गए हैं, कोई भी क्वेस्टन किसी कमपेशन से नहीं उठाए गए हैं, सारे के सारे सवा सब्सक्राइब करें तो इसको अच्छे से देखिए इसको करिए आपको जैसा लगे आप कमेंट भी करिए तो बच्चों जैसा कि आपको डॉक्टर एस्पी सिंग सर ने बोला कि हम लोग की बुकलेट कितनी सिमिलर है तो वही हम लोग कंपेल्जन करेंगे और आप लोग कि जो बुकलेट है वो भी NCRT पर ही बेस्ट है तो एक्जैक्ली 95% क्वेशन्स जैसा मनी सर ने बताया है तो अल्मोस्ट एवरी क्वेश्चन इस बींग मैस्ट तो आए देखते हैं हम लोग NCRT 1 से हम लोग शुरू करेंगे यूनिट वाइज क्वेशन्स उसमें दिये हु है और बुकलेट का क्वेशन पेज नंबर सब आपको जिद प्रूफ मिलेगा तो आप लोग देखिए खुदी कि कितना यह सिमिलर है हम लोगों ने NCRT 1 को डिसकस किया नीट के साथ कि हमारे NCRT 1 बुकलेट से हमारी कितनी मैच कर रही है तो आज हम लोग डिसकस करने वाले है NCRT 2 नीट का पोर्शन प्लस हमारी बुकलेट से ही कितना सिमिलर है यह बुकलेट जिसमें क्वेशन हम लोग डिसकस करेंगे आपको दिखाएंगे कि यह बुकलेट NCRT पे बेस इसमें क्वेशन फ्रेम किये गए इसमें पेज नंबर भी मेंशन है किस पेज नंबर से कित सिमिलर मैच कर रहे हैं और सार अगर माना जाए अगर 11 12 सेपरेट कर दें तो 11 परसें मैच कर रहा है 11 का तो ऑल्मोस्ट परसें हम लोगों ने देखा एक भी क्वेशन NCRT का बाहर से नहीं आया था नीट में और हम लोग की बुकलेट से भी एक्जैक्ली ऑप्शन वगरा कि हम लोगों ने वीडियो में आपको डिसकस किया हुआ है तो आज हम लोग डिसकस करेंगे NCRT 2 जो क्लास 12 की है उसका नीट का डिस्ट्रिबूशन किस तरह से है चैप्टर वाइस उसको हम लोग देखते हैं और हमारी बुकलेट से कितना से मिलर है इसको मनीश सर आपको ब बुकलेट के कोईशन से तो यह बुकलेट हमारे जिन बच्चों ने यूज किये उनके लिए बहुत ही फाइदे बंद हुई है और यह बुकलेट लॉंच हो चुकी है मार्केट में मनीश सर आपको बताएंगे इसके बारे में इसको अफलाइन पर्चेस करना होगा तो हमार जो निवलाइट इंस्ट्टूट का एप है गूगल प्ले स्टोर से आउनलोड कर लिजिए और बच्चों वहां पर भी जाके आप इसका पीडियाफ पर्चेस कर सकते हैं और इसका लिंक हम लोगों के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी पढ़ा होगा वहां से भी आप सकते हैं यह हमारे एप को और वहां से जैसे मनीस सर अपको बता रहे हैं इसके बारे में कि आप पर्चेस कर सकते हैं तो आएए देखते हैं इसके कुश्छन कितने रहें थो प्लाइंट-समानिक्ट में पूछा गया था मुझा घल्य जैसा हमें पता है हर्माफोडाइट बाइसेक्शुल लोमो तहले सारे तर्म यूज किया जाते हैं तो कारा मारकेंशिया साइका सरसीनेलिस और कैरिका पाया यह इसमें ऑप्शन दिये हुए और देखते हैं यह मैच किससे किया है तो सर्य हमारी सेकेंड जो बूकलेट है हम लोग ने उसको फूर्जि देडाविक्श है यह नाप जाई है तो एक्जाटली सिमिलर प्रेंदि और और क्षटन नमबर नेक्स टिपिकल ऑंचिपर अम्रियो तोह एंपर में पूचा गया हैं यह पुल्छा गया हैं इन्जो पर इंडियो यह पाम सिंगल पस पोर्स से फ्रेम किया गया है और यह हमारी बुकलेट के क्वेश्चन नंबर 89 पेज नंबर 24 से मैच कर रहा है इसको अगर बोला जाते हैं एकदम डिटो मैचिंगे सर इस लिए कि एकदम क्वेश्चन की जिसके आठ टिपकल इसमें भी है तिपकल इसमें भी दिया हुआ लाइंग्विज भी इग्जक्टी यह देख रहे हैं एकदम मैच कर रहे हैं और एंसर से आपके उसी जैसे इसमें बना एट नुक्लिए एट सेल एट नुक्लिए सेवन सेल्ड ऐसे करके आपसन भी बना हुआ हुआ है तो एदम डिटो मैचिंगे सर्ट क्वेश्चन नंबर देखें तर्म उसफॉर ट्रांसफर ऑपॉलें ग्रींज पॉलेंग्रेंज का ट्रांसफर टर्म किसके लिए क्या यूज किया जाएगा एंथर आफ वन प्लांट तो इस्तिक्मा फटेफरेंट प्लांट विश्टूरीं पॉलेंशन बिंग्स जेनेटिकली डिफरेंट सब्सक्राइब दो कोशन से मैच कराया है कोशन नुमर 109 वन 10 साथ का ही कोशन है दो कोशन से मैचिंग कराने का मतलब यह था कि हम लोग ऐसा नहीं कि सिर्फ और या कोई एक वर्ड मैच कर रहा हूं पूरा एक्जेक्ट डिटो लेंग्वज कर रही है कॉंसर प्रांसफर आ स्टिग्मा तो देखिए एक्जैक्ली हमारा ऑप्शन भी मैच कर रहे हैं और यह पूरी लेंग्वज कर रहा है तो यही इस बुक की ब्यूटी है इस बुक में पूरा जो क्वेस्टेंस हैं वह एंसी आर्ट से फ्रेम किये गया है और जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि न अल्मोस्ट एंसी आर्टी हम लोग फॉलो कर रहे हैं और यह आप लोग जो बुक्रेट है इसमें अपको क्वेस्टेंस भी उसी से बात सही है अगर मैंने इनलिसिस किया आपने भी प्रिविएस यर 2010-2020 कराया हमने भी कराया है तो एक निकल कि आता सर 2010 से अब एक साल और चलें तो 80 to 85 questions आपके NCRT से ही रहते हैं थोड़ा बहुत हो सकता है मोडिफिकेशन हो लेकिन एंसर आप एक्टली लाइन आपको मिलेगी 85% questions में बाकी questions में थोड़ा बहुत concept हो सकता है बट वो भी आपका होगा NCRT से ही तो आपको NCRT पर ही focus करना है तो यहां पर next question देखे in some members of which of the following pairs of families pollen grains retain their viability for months after release और यह NCRT 2 page no.24 से है और हमारी booklet second booklet के question no.48-49 page no.20 पर जो दीए उससे match कर रहा है देखते है मनी सर क्या बताता है सर जो 48-49 question है इसमें जो टाइप बन सकता था एक तो वाइबलिटी फार मन्त और यह था विदिन 30 मिनर्ट जो राइस वगरा के लिए तो हमारे question दोनों के लिए फ्रेम थे पॉइंट में जो question पूचेंगे उसके आजुबाजु के points भी आपके कवर हो रहे हैं तो यह देखते हैं next question receptors for sperm binding in mammals are present on जो receptors है sperm binding के लिए वो किस पर प्रेजेंट होते हैं तो इसका आंसर जोना पहले सिटा था और यह पेज नंबर 51 यह हमारे question नंबर 167 और पेज नंबर 53 से मैच कर रहा है सर इस question को हम लोग कह सकते हैं कि एंसे आटी से ही था लेकिन थोड़ा सा हट के मानेंगे क्योंकि receptor वर्ट दे दिया बच्चा सकता है लेकिन सर देखिए कि आपका वही है concept से मैं जी दूरिंग फटलाइजेशन इस पांप सिंक कांटेक्ट बिद विच पार्ट आफ ओवर्म जाहिसे बाद जिसके पहले कांटेक्ट में आएगा जो इंट्री देगा वहीं पर रिसेप्टर होगा तो एंसर क्या था इसका सर जेवनों कर दो शुड़ा तो यह भी इसका कुछ लेना देना नहीं था एंसी आर्टी टू फिफ्टी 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 फॉर पेज नंबर से कॉंसेप्ट पर फ्रेम किया गया था क्वेश्चन नंबर हमारा जो एंसी आर्ट बुकलेट का है यह 207-194 और यह पेज नंबर 56-57 पर दिया हुआ हुआ है स्व इसमें आपका प्रोलेक्टिन बढ़ जाता है लेकिन प्रोलेक्टिन आपका मिल्क फार्मिंग हार्मोन होता है इसवज़ा से सिंपल था जे जे और इससे आपका दोनों से भावना है इसकी मिलते जाएं यहां पर आंसर दिया हुआ है कॉर्पस लुटियम एंसी आइटी टू पेज नंबर 53 से और हमारी बुकलेट का प्लेटेट नंबर नंबर फिफ्टी से तो थोड़ा सा अप्लाइड रहेगा क्योंकि रिजन क्या था कि हमारे अंसी अवरी दिया हुआ है तो लेकिन लोग इसको और कोई अच्छिंग तो नहीं कर सकते हैं लेकिन तो प्लसेंटा से यह फिर और तो इसलिए इसमें यहां पर जो मैच कर रहा है और वहां पर जो मैच करेंगा प्लसेंटा नाव नेक्स्ट क्वेश्चन यह मैचिंग क्वेश्चन है वाल्ट्स आयोडी वैसेक टॉमी ट्यूबेक टॉमी यह कॉंट्रसेप्टिम मैथर्ट्स पे और यह क्वेश्चन था पेज नंबर 6162 से एंसी और यह हमारा जो क्वेश्चन है उससे मैच कर रहा है 49 54 73 75 पेज नंबर 65 66 67 68 सरे जो हम लोग मैचिंग कर रहे हैं चार कोशन से करानी का रिजन ही रहा कि सबकी मैचिंग करानी थी एक तो कौन नाट रियूजबल है जैसे आपका डाफ्राम वाल सर्विक्स इन सबके बारे म हुआ है तो दूसरा मैचिंग हम लोगों ने कापा रिलेजिंग का क्या फंक्शन में जैसे फंक्सन दिया दुच से अच्ट और और शर्व सुन नेक्स्ट अपन्र कि वैस तोम्य क्या है आपका और क्यूबक टूमी क्या है वां परतिया पूर्ट कर लिए गाए हम लोगों नंबर 63 से वैंडियर्ट डीजीज हम सभी को पता है स्टी एए स्टी एए सेक्शुली टांस्मिंटिट इंफेक्शन और यह कुश्चन हम लोगों का मैच कर रहा है 89 और पेज नंबर 69 पर हमारी बुकलिट में दिया हुआ है सर इसमें हम लोगों नो जो मैच करा है 89 कोश्चन से की एक तो आपका ही पेट्राइटिस भी एट से क्या होता आपका स्टी आई है और एक कैसे इंफेक्शन होता है सारी आप सने इसके आपके और साथ ही साथ साथ सर अगर हम लोग एट को अपने दिमांग में रख की इस कोश सब्सक्राइब यह तो अलमोस्ट सेंग क्वेशन विच्वन फॉलोइंग इस एंग्जांपल ऑफ हर्मोन रिलीजिंग आयोड हर्मोन रिलीजिंग आयोड के बारे में पूछा हुआ है इस क्वेशन में और यह एंसी आटी टू पेज नंबर 60 अभी तक हम लोगों ने जित इस परिंट है वह इनिद्य चाहिए नहीं की हमारे क्वेशन से जी सब्सक्राइощ से यह तो यूछ को भी मैच को पर आगे कर आएगे तो ढ़ी आपका यह सब्सक्राइब हो परी जो सब्सक्रार्ण होिए और लिए को आप जोईन करने करना चाहिए इसे जोईन करिए चैस करें तो बॉक लेट पर चेस करिये यह आप लोगों के लिए बहुत ही बेनेफेशियल होने वाली है बायल जी की प्रपरेशन के लिए तो यहां पर फिफ्टी नाइन और पेज नमबर 66 क्वेशन नमबर 59 से इसमें डिट्टो कोशन कहा जाएगा एक तो यहां पर जो ऑप्संस है उसका हम लोगों ने कोशन की कड़ेकिन प्रिफिकेशन प्रोसेस पर रिकॉंबिन डिन टेकलोजी एडिशन अफ चिल्ड एथनॉल प्रेशन करते हैं तो यह प्रेसिपिटेट करेगा डिने को और क्वेशन नमबर 85 पेज नमबर 171 से है यह सर इसको भी हम लोग डिटो में ले जाएंगे क्योंकि यहां पर यहां पर सिफ थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया उसक्वेशन को लेकिन एक्जाटली वह सेम मैचिंग एक्जाटली सिमिलर क्वेशन नमबर 121 दा प्रोड़क्शन ऑफ गैमेट्स वाइड पारेंट्स फॉर्मेशन ऑव जाइगोर्स एपन एफ टू प्लांट्स कैन बी सब्सक्राइब है इसका अंसर और मैचिंग इसलिए नहीं करा गया हलाकि मैच करा सकते हैं लेकिन सब्सक्राइब करके ऐसा कोई कोश्चन अभी तक आया नहीं साइंटिस के नाम पर इसको दिया था तो यह ऑवियर सी वास है कि पनेट स्क्वाइर उन्हीं के नाम पर सब्सक्राइब है यह क्वेश्चन हम लोगों की बुक्लेट में दिया हुआ है डियने इस्टेंट्स ऑन जेल इस्टेंड विद एठीडियन बॉमाइड वें ब्यूट अंडर अल्ट्रा वार्लेट रडियेशन एपियर और यह एंसी रटी टू पेज नंबर 198 और यह क्वे इनने बैंड यूवी लाइट भी दिया हुआ है और कलर आपका और इंच और इंच करेक्ट तो एक्जैक्टली सिमिलर मैंच तो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा बैनिफिशल यह बुक की ब्यूटी ही यह है कि पूरी की पूरी एंसी आपको मिलेंगे आपके एंसी आ जोगा सरी मैचिंग इसका इसलिए नहीं करा करा कि रखागे को डारेट गामा रेज क्या कर रहा है यह नहीं लेकिन म्यूटेशन किससे होता है ऐसी लाइनिंग बनी हुए है यह जैसे यूवी रेज वगारा दिया हुए इस एक्जैट गामा रेज नहीं था तो हम लोगों 98 से और यह हमारे क्वेशन नंबर 40 पेज नंबर 90 पर जो है बुक्लेट में उससे मैच कर रहा है अपका आप देख सकते हैं सेम लोगों ने बनाया है था इन लोगों ने भी अबी सीडी करके सेम बनाया हुआ है तो इक्जैटली वही क्वेशन सेम क्वेशन क्योंकि यह जो नीट भी जो questions prepare कर रहा है NCRT पे बेस्ट है उनका भी और हमारी booklet भी टोटली NCRT पे बेस्ट है इस वजह से यह इतनी ज्यादा similarity निकल करके आ रही है question number 136 what is the role of RNA polymerase 3 in the process of transcription in eukaryotes eukaryotes में यह question था NCRT 2 page number 111 पे और यह हमारे question number 123 से match कर रहा है page number 98 पर सब जो 123 question है अगर यह यहां पर RNA polymerase 1 होता 2 होता 3 होता तो भी हमारे यह कापी ज्यादा helpful रहने वाला है हम लोगोंने तीनों की matching करा के रखे है तो हम लोग के booklet में जो भी आपको questions मिलेंगे वह आपके लिए additional preparation में भी helpful हो गए additional points जो आपको चाहिए वो भी आपकी तयारी हो जाएगी question 144 DNA fingerprinting involves identifying differences in some specific regions in DNA sequence called as repetitive DNA single nucleotides polymorphic DNA satellite DNA तो repetitive DNA answer था NCRT2 page number 121 से और यह हमारा match कर रहा है question number 203 से page number 105 सर जो 203 से matching है यहां पर DNA fingerprinting हम लोगोंने option में लगाया हुआ है और उसकी जो language है उसको हम लोगोंने question प्रेम किया हुआ है exactly similar matching ही इसको भी बोला जाएगा क्योंकि यहां पर सिर्फ option को question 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 option में कर दिया गया है question number 147 identify the correct statement correct statement क्या होगा RNA polymer is winds with row factor to terminate the process of transcription in bacteria the coding is stand in a transcription unit is copied to a messenger RNA स्प्लिट इन अरेंग्मेंट इस करेक्टरिस्टिक और प्रोकेरियोर्स इन कैपिंग मैथिल गॉनसिंग ट्राइफ फॉस्पेड इस एड़ी प्राइम और यह NCRT 210 111 से और हमारी booklet जो है यह सेकंड इसका 110 100 125 127 122 question नमबर से मैच कराने का रिजन किया था इसमें भी points जादा है जैसे कि हर एक point बरबर है तो जैसे आपका इस प्लिट जीन आपका किसका होता अथा यह उक तो पहला एक था यह जिसमें आपका युकारियॉर्ट इक में है किसे क्राइग किया जाता है किस एंट पर टेलिंग किया जाता है क्या हुआ तर इन सारी से मोग लेटेट सारा कोछ जाम अब हम कबड किया हुआ है और आप 127 में भी कैपिंग में आपका यू करिया टेक में थ्री डैस इन पर क्या करते हैं फइव दैस पूरा मैचिंग हुई पर आपका इग्जाटली नावी मुव तो यह समय और 122 से जिसमें ट्रांस्क्रिप्ट्टन में आर ने पॉलीमरेज का क्या काम था उसमें एक आप सब्सक्राइब करते हैं यहां पर आया तो कभी कभी मालीजी भावना ही मिलती थी लेकिन हम लोग हो सकते हैं इन्होंनों भी अदिनीन कर दिया है अब पूछा तीनों का है जिर्ट्ली से इंचेशन एक्जाटली सिमिलर कोशन नमबर 173 विच इस ना ओनली एंजाइन दैट एस के पैपिलिटी तो कैटलाइज इनिशेशन इलांगेशन और टर्मिनेशन इन प्रोसेस ऑफ ट्रांस्क्रिप्शन इन प्रोकेरियों यह पेज नंबर पॉलिमरेज एंस्वर है हम लोगों ने आरने पॉलिमरेज का वर क्या है कैन एलों इनिशेट इलोंगे टर्मिनेट तीनों प्रोसेजों इलोंगे टर्मिनेट सबसे मैचिं करा दिया तो इनका जो क्वेश्चन है हमारा ऑप्शन है इसमें एडिशनल इंफोरमेशन भी हम सब्सक्राइब कर लिए सारे ऑप्शन में क्वेश्चन नमबर वन इटी विच आप फॉलोइंग आरने इस नोट रिक्वाइट फॉर्ट पॉर्टीन कौन सा टाइप आरने जो प्रोटीन सिंथिस के लिए नहीं चाहिए होगा टी आरने राइब सोमल आरने इसमाल इंटर बीच नहीं है लेकिन हमारे पास एक कौन सा आरने प्रोटीन सिंथिस के लिए रिक्वाइड है तो अगर आपने आपको यह पता है कि कौन-कौन से आरने रिक्वाइड है तो भी आप इस कोश्चन को अट्रेंट कर सकते हो इसलिए हम लोगों नहीं अप्लाइड लिए कोड़न अ यूजी कोड़न आपने ले इस टेटमेंट तु ए ए ए ए ए और एग बोध कोड़न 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 पॉर्ट पॉर्ट अंसर फोंड़न गिवन बिलो तो जने टेक कोड़न पर यह कोश्चन था और यह कोश्चन हमारा पेज नमबर 112 न्-C-R-T से फ्रेम किया है नीट ने और हम लोगों का यह क्वेश्चन मैच कर रहा है बुकलेट के 136 पेज नमबर 99 पर डायरेट मैचिंग तो नहीं कहेंगे लेकिन जैसे इनिसियेटर कोड़न में सब करके कोश्चन हमारे में बना हुआ है तेक कोश्चन को मैच किये जैसे इनिसियेटर कोड़न यह उजी होता है तुरंट उसके solution में लिखा हुआ है कि methionine को कोड करता है आपका तैनि पहलों को मैचिंग कर रहा है इसका अगर हम लोग इसमें solution भी दिया हुआ है जो questions है उसके साथ साथ उनके solutions भी उसमें दिये हुआ है तो solution में हमने इसका जो explanation दिया है उसमें methionine word भी cover किया हुआ है तो आपको complete इसका solution के साथ अगर आप देखेंगे तो आपको पूरा answer मिल जाएगा which one of the following statements about histone is wrong यह neat का question है और यह NCRT2 पेज नमबर 102 से frame किया गया था और यह question match कर रहा है question number 44 45 47 से जो कि page number 91 की booklet में दिया हुआ है तो इसमें तीन कई सारे option यह सारे option यह से बारे में सब कुछ तो पहला आपका matching है histone कैसा होगा positively है कि basic है सारी matching हो रहे है question number 44 से 44 में यह देखिए histone में lycine arginine क्या पाई जाएगा उससे matching हो रही है और सर आपका DNA के बारे में पूरी information यह अक्टमबर बना के nucleosome बनाएगा package होगा तो basic protein जिसकी जरूत होगा दीने के बारे में जो भी important points है वो सारे हमारे मुप्रेट में कवर है the factor that leads to founder effect in a population in founder effect पे question था page number ncrt2 137 question number 82 से match कर रहा है page number 117 पे तो सर यह भी डिट्टो matching है बस यहां पे founder effect पूछा गया है हम लोगों ने question में पूछा है कि वाट इस founder effect yes drifted population yes जैनि genetic drift की बात कर रहे हैं उसको क्या कहते है founder effect yes correct question number 192 match list one with list two adaptive radiation convergent evolution divergent evolution evolution by anthropogenic action evolution का question था यह और correct answer match करना था booklet से देखते हैं किस तरह से match कर रहा है सरे match कर रहा है हमारे चार question से 40 44 57 54 से जो हमारे पीज number 114 12 13 पर दिया हुआ है तो पहला हम लोगों ने homology क्या है convergent evolution कि divergent है किस से match कराया है दूसरा आपका analogy analogous सब्सक्राइब क्या है और सब्सक्राइब क्या है और साथ ही साथ आपका सब्सक्राइब की एंथ्रोपोजिनिक एक्शन के बारे में भी option में दिया हुआ है तो पॉस्टन सारे के सारे आपके वहीं मैच कर रहा है एक्जाट्ली मैचिंग क्वेस्टिंस सब्सक्राइब करना था तो पहला तो 22 जो मैचिंग है पर नहीं भी अपका दिये हुआ है इसके बाद सब्सक्राइब के बारे में दिया हुआ है तो भी मैच कर रहा है तो सब्सक्राइब का आपका से मैच कर जाते हैं क्वेश्टिन नमबर 164 विच अब फॉलोइंग इस अन अब्जेक्टिव ऑ बायो फॉर्टिफिकेशन इस इन क्रॉप्स नॉट अन अब्जेक्टिव दिया हुए सब्सक्राइब फॉलोग नियुक्ति नमबर 165 जो अब्जेक्टिव है उसको लोगों कॉस्टिव रखा जैसे ब्रीडिंग क्राप इस अब बीटामिन इस तो उसके बाद सर आपका क्या हो जाएगा बायो फोटिफिकेशन यहां पर जो हमारा आप सने कोशन है और जो इनका कॉंटेंट है वह हम लोगों ने कॉस्टन में रखा जैस तो इसको भी एक्जाक्ली सिमिलरी बोला जाएगा स्ट्राइज इस फॉर इन्हेंस्मेंट इन फूट प्रोडक्शन से क्वेश्चन विच अप्र फॉल्विंग इस नोट एस्टेप इन मुल्टिपल ओवलिशन एंब्रियो ट्रांसफर टेक्नोजी यह क्वेश्चन 163 68 169 से और हमारी बुकलेट का क्वेश्चन नमबर 23 24 25 यह सर राइट इसमें आपका सारे ऑप्संस को सब्सक्राइज कराया है 23 में यह यहां पर यहां पर हम रोगों ने पूछा कि किस से एड्मिनिस्टर करेंगे एफ एस लाइक एक अटिविटी और इसमें जो नमबर आफ एग यह जो है एक टाइम में वह आपका यहां पर ट्रांपर टू सरोगर्ण मतल्विच स्टेज यह तो थर्टी टुश्टेज श सारे ऑप्शेंस हमारे कवर हो रहे हैं क्वेश्ट नमबर 95 मैच लिस्ट वन विद लिस्ट टू प्रोटो प्लास फ्यूजन प्लांट टिशू कल्चर मेरिस्टेम कल्चर माइक्रो प्रोपागेशन टोटी पोटेंसी पोमैटो सोमकलोंस वाइरस फ्री प्लांट चूस करेक प्रोटो प्लास फ्यूजन के बारे में दिया तो उसको हम लोगो सोमेटी है इसके बास आपका मेरिश्ट्रम कल्चर है तो इसमें जो पार्ट लेते हैं वाइरस फ्री प्लांट बनाने के लिए सेम आपका लाइन है जैसे वाइरस फ्री बनाना नेस्ट जो मैचिंग सर आपसन एक दिया हुआ है उससे मैच करा रहे हैं तो आलमोस्ट सेमिलर कोईश्ट्रम सेमिलर मैचिंग और काफी कुछ में तो डिक्टो एक दम वही क्वेस्ट्रम वही ऑप्शन तो बुकलेट बहुत ही अच्छी है यह बहतरीन बुकलेट है आपकी बायों को क्रेम करने के लिए बायों को अच्छे से समझने के लिए और नीट में क्रैक करने के लिए नाव कोशन 159 फ्रॉम माइक्रोब्स और यह मैचिंग क्वेश्ट्रम से क्या-क्या अप्टेंट किया जाएगा एंसी आटी टू पेज नंबर 183 और यह क्वेश्ट्रम ट्वें पेज नंबर 152 बीच्ट जो क्वेश्ट्रम कर रहा हूं इसी से क्वेश्ट्रम कर रहा है और हमारी ब्लेट ब्लेट ब्रेंट की गई है यह यह वह पूध्य पर फ्रेंक की गई है इसी से questions pick किये गए तो definitely बहुत ही ज्यादा फाइदेमंद होने वाली है बच्चों ने जुन्हों ने use किया है जो इस बार select हो रहे हैं वो सब बहुत कर रहे हैं तो आप लोग भी अगर benefit उठाना चाहते हैं तो आप इसको online या offline जैसा मनीश सर ने आपको बताया आप इसको purchase क सकते हैं question number 112 यह biotechnology principles and processes पे question है which of the following is a correct sequence of steps in a PCR polymerase chain reaction denaturation extension annealing extension denaturation annealing extension annealing denaturation extension denaturation annealing extension तो यहां पर यह तीन स्टेप्स होते हैं PCR में denaturation annealing extension और यह question number 89 170 सब्सक्राइब यह बच्चे इस बुक्लेट को पड़कर के गया थे उनको यही लग रहा था कि हमारी booklet वह सॉल्व कर रहे है क्योंकि test series में भी जो पॉश्चन्स हैं वह भी अमारे ncrt-based तो उनको यही लग रहा था कि हमारी test series का ही वह पेपर जैसे सॉल्व कर रहे हो असर सब्सक्राइब करें तो आप लोग जरूर इस से बुड़ें बुक्लेट को जरूर परचेस करें तो आई यह देखते हैं क्वेशन नंबर 134 विच आप पूछा गया है PCR का अप्लिकेशन जो नहीं है और यह ncrt2 पेज नंबर 212 से क्वेशन नंबर 88 और 170 पेज नंबर तो सर जो क्वेशन नंबर 88 से डारेट मैचिंगे डिट्टो क्वेशन है आपका एंसर आपका जीन अंप्लिफिकेशन है क्वेशन में पूछा है एंप्लिफिकेशन आप ज कोशन हो जाएगा तो हमर आप से नंजागा सर चलते हैं सर नेश्ट कोशन पर प्लासमेड PBR 322 has PST 1 restriction enzyme site within gene ampicillin resistance that confers ampicillin resistance if this enzyme is used for inserting a gene for beta galactoside production and the recombinant plasmid is inserted in an E. coli strain तो पूछा गया था यहां पर अगर ampicillin resistance gene में जो PST1 site है उस पर अगर हम लोग इस enzyme को use करके beta galactoside gene production के लिए अगर insert करते हैं तो क्या changes आएंगे और यह हमारा match कर रहा है question number 6265 से अगर आपने हमारे question को किया हुआ तो इसका concept आपको clear हो जाएगा और यह question और है sir इसमें जो हम लोग उने 65 से किया हुआ है कि अगर beta galactosidee insert करेंगे तो blue color cannoli कौन देगा recombinant देगा कि non-recombinant यानि अगर इसमें कालोनी के बारे में पूछ लेता तो भी हमारे discussion से मैच करते है तो आपका जो additional information है वो भी हमारी cover हो रही है now question number 174 during the process of gene amplification using PCR if very high temperature is not maintained in the beginning then which of the following steps of PCR will be affected first or ncrt2 page number 202 से question frame किया गया है question number 90 हमारी बुकलेट का page number 170 सरे 90 से डिक्टो मैचिंग कहलाएगी यहां पर PCR में जो यहां पर answer है आपका denaturation step लोगों हम लोगों नहीं यहां पर उसको option कर question question कर दिया है और उसमें पूछा गया कि denaturation में ज्यादा temperature चाहिए दोने स्टेंड को खुलनी कि यह वेंजीन टार्गेटिंग इन्वाल्विंग जीन amplification is attempted in an individual's tissue to treat disease it is known as और यह question number ncrt2 page number 211 से और यह page number 178 से अप्लाइट क्वेशन है इसका सब्सक्राइब कहने के मतलब है हमारे उस 178 पे अगर आप सारी कोश्टन सौल्ट की हैं इस question के answer आप निकादम जाएंगे सेम कॉंसेप्ट पे आपको कई questions आपको वहां पर मिल जाएंगे exactly a question नहीं है बट concepts अगर आपने समझे हुए हैं तो आप यह question भी सही कर लोगे question number 150 nowadays it is possible to detect the mutated gene causing cancer by allowing radioactive probe to be hybridized its complemented DNA in a clone of cells followed by detection using auto radiography because और यह question था ncrt2 page number 212 से जो हमारी booklet के question number 56 page number 179 से match करता है तो सर यह भी डिक्टो मैचिंग है यहां पर जो आप संदिया कि mutated gene does not appear on photographic film कुछ वैसा ही इसमें भी है कि how the mutated clones of cells for a disease can be detected yes तो इसमें appear होगा कि नहीं होगा कोई band बनेगा कि नहीं बनेगा सारी concept पे है अगर आपने इसको समझा हुआ है तो आपका यह question गलत नहीं होने वाला है next question with regard to insulin choose correct option insulin के संबंद में question था यह c-peptide is not present in mature insulin the insulin produced by recombinant DNA toclosure c-peptide the pro-insulin as c-peptide a-peptide and b-peptide और यह NCRT 2 page number 210 or 211 से था question है हमारे booklet का 40 41 42 सर तीन कोशन से मैच कराने का काफी statement दिया हो तो इसलिए मैच करा गया 40 में पहला concept आएगा कि insulin में कितने आपके चेंस पाई है यहां पर जैसे यहां पर number of chains पूछी हुए है मारी booklet में इसके बास सर आपका जो bonding किससे हैं जो यह आपका A और B तो the constituents polypeptide chain आर लिंक इस ददर आपको सर रियाद होगा कि यह आपर दिया तो हम नों को ने उसको आपको ने यह 2020 का question भी था जैनि उससे भी मैच कर रहा पिछले सार के question से भी और तो प्रो इंसुलीन में जब हटाना होगा मैच और में बदलना होगा तो किसको रिमूब करते हैं जैसे इसमें भी था तो यह पूरी डिटो मैचिंग है आपके तीनों कोशन देगी a specific recognition sequence identified by endeucliances to make cuts at specific position within the dnaz oka zaki sequences palindromic nucleotide sequence polyartil sequence degenerate primer sequence और यह ncrt2 page number 196 session था और आर हमारी booklet के question number 34 page number 164 से match कर रहा है सर जो मैचिंग कर रही है डिटो मैचिंग यह भी कहलाएगी इस स्पेसिफिक सिक्वेंच देको ना है बाई इंडो नुकलिएज और सर इसमें देखिया ऑप्शन जो भी है जैसे पैलंड्रोमिंग नुकलिटाइट सिक्वेंच डिटो अप्शन है इवन आपका पॉलिनुकल जोलगी इस वेरी इंपोर्टेंट विच फॉल्विंग मॉलिकूलर डियागनोस्टिक टेक्नीक से और यह क्वेशन नंबर था पेज नंबर 212 पे और एलाइजर टेक्नीक इसका अंसर था क्वेशन नंबर 53 हम से मारा मैच कर रहा है तेभी सर इसमें मैचिंग में यहां पर यहां पर दो परकार का एक ट्रेशनल में एक आपका मॉडन टेक्नोलोजी से तो यहां पर हम लोग ने कन्वेंशनल का पूछा है तो जो बचेंग हो आपका हो जाएगा मॉडन का अर्लीर डालियोस्टिक पर फिर दा अदिनोसीन दिया माइनस देशिएंसी यह इस फंक्षन टाइप का बोल दिया गया है हलाकि इस कुश्चन का मॉटिव था कि महां पर आपका इम्मून सिस्टम वीक हो जाता है सीवीए कंबाइन इम्मुन डिफिशिस शिंड्रोम ऐसा करके दिया हुआ है लेकिन इस वचे से अमने मैचिक नहीं कराई लेकिन इसके र है फिर इंस्पाइड आव इंटर स्पेस्फिक कंप्टीशन इन नेचर विच मेकनिस्म दग कंपेटिंग इस्पीसिस माइट है वाल्ड फॉर देर सर्वाइवल तो यहां पर कंप्टीटिव रिलीज म्युच्वलिज्म प्रेशन डिसोर्स पार्टिशन इस दिए गिविन औ सब्सक्राइब करने के लिए अब पूरा आपका कंप्टीटिव रिलीज भी आपसन है रिसोर्ट पार्टिशन आपका दिया हुआ है इसमें तो इग्जैक्ली सिमिलर ऑप्शन इग्जैक्ली सिमिलर क्वेस्टिन और रीजन सिर्फ यही है कि एंटी जो है वो नीट नीट जो भी क्वेस्टिन आ रहे हैं और अमारी बुक्लेट भी जो है वो न्सी आइड बेस्ट यही एक रीजन है कि हमारे क्वेस्टिन इतने ज्यादा सिमिलर है क्वेस्टिन नमबर 129 एमेंसलिज्म पर है यह और यह क्वेस्टिन एंसी आटी टू पेज नमबर 232 माइनस जीरो टाइप का इंटरेक्शन है क्वेस्टिन नमबर 81 से मैच कर रहा है पेज नमबर 193 तो सर्वेटी वन कोश्टिन में यहां पर जो इस पिसीज वन माइनस प एक्वेस्टि वर्ट्स और अल्मोस्ट सेम कॉंसेप्ट वाई इन एक्स्पोनेशल ग्रोथ इक्वेशन एंटी एंजिरो ई रिस्टू पावर आर्टी ए रिप्रेसेंट्स हलांकि सर यह के बारे में अभी तक कभी कोश्टिन नहीं आया था इंसे आर्टी में लिखा हुआ यह एक्वेस्टि लेकिन सरे ऐसा कुश्टि जल्दी फ्रेम नहीं किया जाता है थोड़ा सा अनीजुवल टाइप का है लेकिन आपका इस एक्वेस्टि यह बुक्लेट में हमारा था नहीं बट यह कॉंसेप्ट इस पर ही हमारा तो जिसमें आप अगर एंसे आर्टी क्या है क्या है कौन सो करता है इसके बाद लिजर्ड आपका दिया हुआ है तो कोशन नूबर 50 से मैच कर आ रहे हैं आपका इल्टीटूट सिकनेस पर दिया हुआ था पोटी से मैच हो गया हमारा और एल्टीटूट सिकनेस में क्या होता है जी घड़ जाती है कि बढ़ जाती है आपका पार्टियल प्रेशर आर्वी खुआ है अल्टीटूट इंट इस अल्टीटूट सिखनेस विजर्ट इस शिंटर्व एठी डिफिकल्टी अन हर्ट पाल्पीटिशन दियू दू लोग अट्मस्ट्रिशर अधाय अल्टीटूट रिजन इस गिभिन बोडी दस नोट गेच सफिशन और यह एंसी आइड ड से पूरा आपका मैच कर रहा है जी तो एक्जैक्टली सिमिलर मैच है और अमाउंट आप न्यूट्रियंट सच आज कार्बन नैट्रोजन फॉस्फोरस एंड कैल्सियम प्रजेंट इन इन गिवन टाइम इस रिफर्ट तो एस यह स्टेंडिंग स्टेट और यह एंसी आर्टी टू पेज नंबर 253 पर यह आपको क्वेश्चन मिल जाएगा सर इसमें आपका स्टेंडिंग स्टेंडिंग नहीं है क्रॉप का तो है स्टेट का डारेट नहीं है लेकिन मैचिंग वगर हमें इसमों मिल जाएगा यह तो यह था प्रेट नंबर 126 देखते हैं एको सिस्टम और पिरामिड ऑब बायो मास इन सी जनरली अपराइट पिरामिड ऑफ इनर्जी इस अल्वेज अपराइट प्राइट प्राइट परेश्चन 248-249 पेज नंबर से फ्रेम किया गया था और हमारी बुकलिट में यह विश्चन न पिरामिड ऑब बायो मास इन सी क्यों फाइटो प्लेंक्टान और फिसेस लार्ज पूरा दिखाया हुआ है इन्वेर्टेड होता है कि अप्राइट होता है सारी डिट्टो मैचिंग है सारे इन दे एक्वेशन जी पीपी माइनस आर इस इकल टू एन पीपी आर रिप्रेजेंट्स आर के बारे में पूछा गया है रिटाडेशन फैक्टर इन्वार्मेंट फैक्टर एस्पारेशन लॉसे रेडियंट इनर्जी और यह एंसी आटी टू पेज नंबर 243 से और हमारी बॉक्लिट में क्वेशन नमबर 17 पेज नमबर 199 तो सब्सक्राइब यहां पे निपी पी के बराबर में लिखा हुआ है और आर के बारे में पूछा है हम लोगों ने निपी क्या होता है और जो उसल लिखा गया पूर फूर्फ फूल फार्म लिखा गया है जी पी पी का भी 282 से और हमारी बुकलेट में क्वेश्चन नंबर 133 पेज नंबर 237 यह भी डिट्टो मैचिंग है बस सेम साय कि आपका डॉप्सन उनिट वहां पे कोश्चन में हैं हमारे आपसन में हैं और थिकनेस आप ओजों कुश्चन लेकिन डिट्टो मैचिंग है तो सर यह लास्ट च क्वेश्चन नीट का पेपर हमारी बुकलेट से पेसले वीडियो में लोगों ने correct को यह कि आप की बूकलेट की ब्यूटी यह ही है कि यह बूखलेट पूरी की पूरी NCRT पर फ्रेम की गही है जैसा कि NEET का पैटरन चल रहा है तो यह बुकलेट आप लोगों के लिए बहुत ही बेनेफिशल होने वाली है So please go and buy this So thank you for watching Have a great day Bye-bye